Good evening everyone, welcome to Saraswati classes. UPPCS की जो टेस्ट सीरीज चल रही है उसी में आज सेट नंबर दो को हम देखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद गोरी ने पहली बार भारत पर आक्रमण कब किया था? मोहम्मद गोरी ने भारत पर पहली बार आक्रमण, ऑप्शन ए है ग्यारह सौ बहत्तर में, ऑप्शन बी ग्यारह सौ पिचहत्तर में, ऑप्शन सी ग्यारह सौ अठहत्तर में या फिर ऑप्शन डी ग्यारह सौ बयासी में। सही आंसर दीजिए। तो इसका सही आंसर होगा ग्यारह सौ पिचहत्तर ईस्वी में। ग्यारह सौ पिचहत्तर ईस्वी में मोहम्मद गोरी ने मुल्तानवर नामक जगह पे सबसे पहले आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, हसन निजामी और फ़क ए मुदबीर किसके दरबारी कवि थे? हसन निजामी और फ़क ए मुदबीर। ऑप्शन ए है कुतुबुद्दीन ऐबक की, option B Iltutmish, option C Balban या ऑप्शन डी अलाउद्दीन खिलजी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Qutubuddin Aibak के दरबारी कवि थे दोनों, हसन निजामी हसन निजामी और फ़क ए मुदबीर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके काल को मुगल चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है? Option A Akbar, option B Jahangir, option C Shahjahan या ऑप्शन डी औरंगजेब। आईएएस के क्वेश्चन आईएएस के एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जहांगीर। जहांगीर के काल को मुगल काल, मुगल चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसका काल मुगल वास्तुकला का स्वर्ण काल कहा जाता है? ये मुगल वास्तुकला का है। जहांगीर काल में चित्रकला थी और जो मुगल वास्तुकला थी वो उसके काल को, किसके काल को स्वर्ण काल कहा जाता है? मुगल वास्तुकला का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी शाहजहां के काल को। शाहजहां के काल को मुगल वास्तुकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। पांचवा क्वेश्चन है, इक्ता प्रथा का अंत किसने किया था? इक्ता प्रथा शुरुआत की थी इल्तुतमिश ने, लेकिन इसका अंत किसने किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल काल में न्याय का सर्वोच्च अधिकारी कौन था? ऑप्शन ए काजी अल कुजात, ऑप्शन बी मनसबदार, ऑप्शन सी काजी अल हजात या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। मुगल काल में न्याय का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा काजी उल अल कुजात, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा काजी अल कुजात।
सातवां क्वेश्चन है, जहांगीर के दरबार में ब्रिटेन के शासक जेम्स प्रथम का कौन सा राजदूत आया था? जहांगीर के दरबार में ब्रिटेन के शासक ने किस राजदूत को भेजा था? Option number A Thomas Roe, option B James Hay, option C Thomas Howard, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा option number A Thomas Roe. Option number A इसका सही आंसर हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन है, राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन ए दंती दुर्ग ने, ऑप्शन बी कृष्ण प्रथम ने, ऑप्शन सी इंद्र द्वितीय ने या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दंती दुर्ग ने। दंती दुर्ग ने राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की थी। नौवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस युद्ध में तोपों का पहली बार उपयोग हुआ था? तो ऑप्शन नंबर ए इसका है पानीपत का प्रथम युद्ध, ऑप्शन बी पानीपत का द्वितीय युद्ध, ऑप्शन सी पानीपत का तृतीय युद्ध या ऑप्शन डी खानवा का युद्ध। किस युद्ध में सबसे पहली बार तोपों का उपयोग हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पानीपत का प्रथम युद्ध। पानीपत का प्रथम युद्ध किस किस के बीच में हुआ था? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, जिसमें बाबर ने सर्वप्रथम तोपों का उपयोग किया था। क्वेश्चन नंबर दस है, विक्रमपुरी और विजयपुरी किस राजा की राजधानियाँ थी? ऑप्शन ए सामंत सेन की, ऑप्शन बी बी विजय सेन की, ऑप्शन सी गोविंद पाल की या ऑप्शन डी जयपाल की। विक्रमपुरी और विजयपुरी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी विजय सेन की। विक्रमपुरी और विजयपुरी विजय सेन की राजधानियाँ थी। ग्यारहवां क्वेश्चन है, पृथ्वीराज रासो की रचना किसने की थी? पृथ्वीराज रासो की रचना किसने की थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन ए है Chandrabardai, option B Prithviraj Chauhan, option C Kalhana या ऑप्शन डी बाणभट्ट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज रासो की रचना की थी। बारहवां क्वेश्चन है, दिलवाड़ा जैन मंदिर किस धर्म से संबंधित है? राजस्थान का जो दिलवाड़ा जैन मंदिर है किस धर्म से संबंधित है? ऑप्शन ए वैष्णव संप्रदाय से, ऑप्शन बी शैव संप्रदाय से, ऑप्शन सी जैन धर्म से या ऑप्शन डी बौद्ध धर्म से।
तो इस क्वेश्चन के अंदर ही इसका आंसर छुपा हुआ है, दिलवाड़ा का जैन मंदिर, यानी ये जैन धर्म से संबंधित था और 1231 ईस्वी में इसका निर्माण किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, रजिया सुल्तान दिल्ली के सिंहासन पर कब बैठी थी? ऑप्शन ए 1235 में, ऑप्शन बी 1226 में, ऑप्शन सी 1244 में या ऑप्शन डी 1236 में। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी 1236 में। 1236 में रजिया सुल्तान दिल्ली के सिंहासन पर बैठी थी। चौदहवां क्वेश्चन है, द्वार समुंदर किस वंश की राजधानी थी? ऑप्शन ए होयसल की, ऑप्शन बी पांडे की, ऑप्शन सी चेर या ऑप्शन डी चोल। तो द्वार समुंदर किस वंश की राजधानी थी? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी द्वार समुंदर होयसल वंश की राजधानी थी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह और इस सीरीज का आखिरी क्वेश्चन इस सेट का, मुगल काल में बंदरगाहों का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था? मुगल काल में जो बंदरगाहों का सर्वोच्च अधिकारी होता था उसे क्या कहते थे? तो इसके ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन नंबर ए मुत्सदी, ऑप्शन बी मीर ए बहार, ऑप्शन सी मुशरीफ या ऑप्शन डी मुकदम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी मीर ए बहार। बंदरगाहों का सर्वोच्च अधिकारी होता था उसे क्या बोला जाता था? मीर ए बहार। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो ये थे आज के सेट के कुल पंद्रह क्वेश्चन। क्वेश्चन कैसे लगे हैं हमें कमेंट करके बताएँ और ये भी बताएँ कि पंद्रह में से आपके कितने क्वेश्चन सही हैं। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।